हेलो एवरिवन बेलकम बैक टू माई चैनल आज हम आपके साथ चटपटे अद्रक लहसुन और हरी मिर्च के अचार की रेस्पी सेयर करेंगे चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने लहसुन, हरी मिर्च, नीबू और ये अद्रक ली है लहसुन को हमने छीन लिया है अगर लैसुन की कलिया बढ़ी है तो आप इसे पीज से काट लीजे और अगर छोटी है तो इसी तरह से आप अचार में से यूज कीजिए हरी मिर्च को भी हम बीच से काट लेंगे ये दिखें अद्रक को भी इसी तरह से काट कर हम तयार कर लेंगे इसके भी पतले और लंबे टुकडे हम कर लेंगे अगर आपके याँ धूप आती है तो आप इसे एक घंटे के लिए धूप में रख दीजिए नहीं तो पंखे में दो घंटे के लिए इसे इसी तरह से काट कर रख लीजिए सभी को इसी तरह से हम काट कर तयार कर लेते हैं ये देखिए हमने सभी चीजों को काट कर तयार कर लिया है अब हम एक बाउल में अद्रक और हरी मिर्च दोनों को ले लेंगे और जो हमने तीन नीबू लिये थे उनका रस हम इसमें डाल देंगे नीबू से मिर्ची में तीखापन कम हो जाएगा और खटापन अचार में आ जाएगा अब इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक डालेंगे दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब अचार के लिए कुछ मसाले तैयार करेंगे यहाँ पर हमने एक चम्मच सौफ दो चम्मच राई दसवारा काली मिर्च और आधा चम्मच मैथी दाना लिया है सभी को पैन बर डालकर शूखा ही रोष्ट करेंगे इन्हें हम ज़्यादा रोष्ट नहीं करेंगे बस इनका मोश्यर अलग ना हो आधे मिनट के लिए बस हमने इन्हें इसी तरह से रोष्ट कर लिया है ठंडा जब यह हो जाएगा तब एक ग्राइंडर में डालकर इन्हें मोटा कूटनेंगे मसाले बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं अब हम इन्हें पीस रहे हैं यह देखिए इन्हें हमने बारीक नहीं किया है मोटा दरदरा ही कूटा है इधर एक कड़ाई में सर्सों का तेल लेंगे आप चार सर्सों के तेल में ही बनाईएगा जब तेल बढ़िया गरम हो जाए तब इसमें एक चम्मज जीरा और चुटकी भर हींग डालेंगे कच्चे तेल में आप जीरा और हींग मढ़ डालिएगा इसमें एक मिनट के लिए लेसन को चलाते हुए हम भूल लेंगे इससे लेसन की इसमें निकल जाएगी और कच्चापन भी लेसन में नहीं रहेगा इस तरह से अचार बनाने से आपके अचार का टेस्ट बढ़ जाएगा और हम इस टेंट अचार बना रहे हैं इसलिए भी हम लेसन को पहले से ही थोड़ा सा भून लेते हैं इस अचार को आप बना कर तुरंद दो घंटे वाद खा सकते हैं लैसुन भी बढ़िया फ्राई हो चुका है इसका कलर ना चैंजो बद इतना ही आप इसे भूनियेगा जादा लैसुन को नहीं पकाईएगा आधी चम्मच इसमें हल्दी डाल देते हैं हल्दी हमने पहले भी डाली थी एक चम्मच ये हमने कस्मीरी लाल मिर्च डाली है इससे अचार में कलर वड़िया आएगा ये बिल्कुल भी तीक ही नहीं होती है इन दोनों को हमने मिक्स कर लिया है अब गैस हमने बिल्कुल ओफ कर दिये तेल भी हमारा हलका ठंडा होने लगा है अब हम इसमें जो अचार का मसाला तयार करिया था वो डाल देंगे अब अद्रक और हरी मिर्च को भी इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से सभी को मिक्स कर लेते है और लीजिए हमारा चट पटा अचार बन कर तयार है ये अचार आपका साल भर तक बिल्कुल भी खराब होने वाला नहीं है और इसमें बनने वाला समय सिर्फ पांच मिनट है उपर से थोड़ा सा नमक और डाल देते है क्योंकि अचार को अगर आपको लंबे समय तक रखना है तो नमक इसमें आप थोड़ा सा ज़्यादा ही यूज कीजिए नमक को भी हमने मिक्स कर दिया और इसी इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा सा हम ठंडा कर लेते हैं ये देखिए हमारा इस्टेंट लहसुन अतरक और हरी मिर्च का चट पटात अचार बनकर तयार है जब अचार बिल्कुल ठंडा हो जाए तब आप इसे काच के जार में भल लीजिए काच का जार आप बिल्कुल सुखा यूश कीजिए नहीं तो आप का चार खराब हो सकता है ये देखिए अचार बनकर तयार है आप इसे रोटी पूरी परहाटा या सबजी ना होने पर भी यूश कर सकते हैं खाने में बहुती जादा टेस्टी है अब आप ये बताईए कि आपको हमारी अचार की रेस्पी कैसी लगी कमेंड करके जरूर बताईएगा और यदि रेस्पी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंड जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकुल भी ना भूने थैंक यू